Hello everyone, welcome to SB studio. और मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं, तो हम इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं कि फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, कैसे अपना रजिस्ट्रेशन करना है, उन सारी बातों पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम व्यापम की साइट पर जाएंगे। व्यापम की साइट पर जाने के बाद ऑनलाइन फॉर्म को ओपन करेंगे। ऑनलाइन फॉर्म को ओपन करने के लिए मैं आपको एक बार प्रोसेस दिखा देता हूं कि ये कैसे प्रोसेस होगी। तो सबसे पहले आप जब विजिट करेंगे, हम आपको ले चलते हैं व्यापम की साइट से। तो ये व्यापम की साइट है, जैसा कि आप सभी लोग इस साइट से विदित हैं कि ये व्यापम की साइट है और यहाँ पर आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ऊपर होम पेज दिख रहा है आपको, अबाउट अस दिख रहा है, डैशबोर्ड दिख रहा है, मिशन एंड विजन दिख रहा है, उसके बाद दिखेगा ऑनलाइन फॉर्म। तो जैसे ही आप ऑनलाइन फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो एक लिंक ओपन होगी जिसे professional examination board dot M P online dot government dot in slash portal slash examination slash Vyapam slash exam list A S P X का एक्सटेंशन लगा हुआ है। तो ये जो लिंक है ओपन होती है। लिंक ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि पुलिस मुख्यालय गृह पुलिस विभाग मध्य प्रदेश शासन के आरक्षक संवर्ग की भर्ती हेतु चयन परीक्षा 2020 की लिंक को यहाँ पर लगा दिया गया है, जिसकी आरंभ करने की तिथि है 16 जनवरी 2021 एवं अंतिम तिथि 30 जनवरी 2021 है। तो यहाँ पर एक तरफ <clears throat> पीडीएफ दी गई है जिसमें हमारी रूल बुक डली हुई है, जिसे हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उसके बाद जो बाजू में ब्लू कलर की ये जो लिंक दिख रही है आपको, उस पर आपको क्लिक करना है और अपनी फॉर्म को फॉर्म को फिलअप करना स्टार्ट करना है। तो फॉर्म फिलअप करने के लिए हमें सबसे पहले पीईवी की पीईवी का जो फॉर्म फिलअप होता है उसके लिए हमें एमपी ऑनलाइन पे अपना एक रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन के लिए एक ऐसा ऐसा शर, ऐसा ऐसा विंडो विंडो ओपन होगा जिसमें लिखा होगा कि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड मध्य प्रदेश के अंतर्गत पुलिस कांस्टेबल रिक्वायरमेंट टेस्ट 2020 हेतु आवेदन। इसमें लिखा होता है कि मैं यह घोषणा करता हूं, करती हूं कि मेरे द्वारा नियम पुस्तिका में दी गई समस्त जानकारी एवं शर्तों को भली भांति पढ़ एवं समझ लिया गया है तथा मैं यह वचन देता हूं, देती हूं कि नियम पुस्तिका में उल्लिखित नियम एवं दिशा निर्देशों का पालन करते हुए ऑनलाइन आवेदन भरूंगा, भरूंगी। चूँकि इसका इसमें टिक कराने का मतलब ये है कि जो नियम पुस्तिका में दिया गया है उन समस्त शर्तों के साथ आप एग्री करते हैं और उसी के हिसाब से फॉर्म भर रहे हैं। तो जैसे ही आप इस कॉलम में टिक करेंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे तो इसमें कुछ निर्देश दिए गए हैं। महत्वपूर्ण निर्देश ये दिए गए हैं कि ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक ऑनलाइन आवेदन जमा करने के पश्चात रखा जाना सुनिश्चित करें, मतलब अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको अपन को सुरक्षित रखना है। उसके बाद ऑनलाइन आवेदन भरते भरने के पश्चात नियम पुस्तिका में दी गई सुधार अवधि तक स्वयं के आवे स्वयं आवेदक द्वारा इंटरनेट अथवा एमपी ऑनलाइन के अधिकृत कियोस्क के माध्यम से आवेदन पत्र में संशोधित किया जा सकेगा। यह सुविधा केवल ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की निर्धारित अवधि में परीक्षा शुल्क राशि का भुगतान कर सफलतापूर्वक भरे गए आवेदन पत्रों के लिए ही उपलब्ध होगा। ठीक है, अगर कोई फॉर्म भर दिया है और एक डेट जो दी गई है सुधार करने की, उस डेट तक आप जिस पे जिस का पेमेंट हो चुका है उसी में बस सुधार होगा, कहने का मतलब। तीसरा है, ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए ईमेल आईडी का होना अनिवार्य है, क्योंकि भरे गए ऑनलाइन आवेदन पत्र से संबंधित समस्त जानकारी को ईमेल पर ही उपलब्ध कराया जाएगा। कियोस्क के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थियों को एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क साठ रुपये, इसके अतिरिक्त रजिस्टर सिटीजन यूजर के माध्यम से लॉगिन फॉर्म भरने का पोर्टल शुल्क बीस रुपये है। तो मतलब जो हमारी फीस दी गई है व्यापम के जो रूल बुक है, जो कांस्टेबल की रूल बुक है, उसमें जो फीस दी गई है उससे अस्सी रुपये और एक्स्ट्रा चार्ज आपसे लिया जाएगा। हो सकता है सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लिया जाए, क्योंकि साठ रुपये पोर्टल चार्ज होता है और बीस रुपये फॉर्म भरने पर पोर्टल शुल्क होता है। तो अब इसको हम आगे बढ़ाते हैं, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है कि आगे बढ़ाएं। तो जैसे ही कि हम इसको आगे बढ़ाते हैं, यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर हमें अपना पंजीयन डालना है, मतलब अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। चूँकि मैं एक और एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करना चाहता था, तो अपना यहाँ पे इस पे रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आदि प्रोफाइल पहले बना चुका था, तो उसी के माध्यम से मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें हम कैसे रजिस्टर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मैंने अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को जो है वो कॉपी कर रखा था, परंतु ये आ नहीं रहा है, तो हम फिर से इसको कॉपी करके आपको वीडियो में आगे और दिखाते हैं। तब तक आप वीडियो में बिल्कुल बने रहिएगा, पूरा फॉर्म भरना हम आपको दिखाएंगे। तो जैसे ही आप यहाँ तक पहुँच जाते हैं, section test for the requirement of constable under public headquarters home police department government of Madhya Pradesh, यहाँ पर पहुँचने के बाद आप जब न्यू, आप चूँकि मेरी आधी प्रोफाइल पहले से बन रखी है क्योंकि मैं एक और एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर रहा था, लेकिन आपने जब आप फ्रेशर हैं जिनका इस पर व्यापम की पीईबी की साइट पे या एमपी ऑनलाइन पे जिनका प्रोफाइल नहीं है, उनको यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिख रहा है, if you not have registered profile to the latest profile click here to the register profile registration, उनको क्लिक करना है प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पे। और जिनका थोड़ा आधा बहुत बना है जैसे कि मेरा, तो मैं अपना एडिट प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद उस पे उसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालूँगा जो मैंने कॉपी कर रखा है। तो ये मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर है और इसके बाद मैं यहाँ पे अपना डिजिट डालूँगा। जैसे कि ये सवाल पूछा है नॉर्मल सा कि आठ और नौ कितने होते हैं, ये कंफर्म करने के लिए कि कोई जिंदा अवस्था में मानव इस फॉर्म को भर रहा है। तो इसको और इसको डालने के बाद हम यहाँ पे इसको सबमिट करते हैं। सबमिट बटन यहाँ पे दिख नहीं रहा है। इसको डालने के बाद हम इसको सबमिट करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड और ये डिजिट भरते हैं और प्रोसीड टू एडिट पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ जानकारी आती है। <clears throat> यहाँ पे ये जानकारी है कि आपका जैसे आधार कार्ड से के वाई सी है, मतलब अगर आपका आधार कार्ड का के वाई सी होना बहुत ज़रूरी है इसमें, मतलब आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत ज़रूरी है और अगर लिंक नहीं है तो आपको अपने थंब इम्प्रेशन से उसको वेरीफाई करना होगा के वाई सी को। तो जैसे मेरा लिंक है तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ आपको यस करना है अगर लिंक है, और verification by E K Y C O T P, मतलब ओ टी पी आएगी आपका जो नंबर रजिस्टर्ड है उस पर, और जैसे ही आप उस पर ओ टी पी को फिल करेंगे तो आपका रजिस्टर वो आधार कार्ड भी वेरीफाई हो जाएगा। इसमें के वाई सी का मतलब होता है नो योर कस्टमर, इसका फुल फॉर्म होता है, उसका मतलब ये होता है कि आधार कार्ड को लिंक करना। तो जैसे इसमें आप मूव फॉरवर्ड करते हैं तो मूव फॉरवर्ड करने के बाद यहाँ पर अपन को देखते हैं आगे कि ओ टी पी आएगी। तो जैसे ये मेरा आधार नंबर है जो डॉट डॉट करके है, और मैंने यहाँ पे देखा कि यही मेरा आधार नंबर है, और यहाँ पे मैंने डिजिट भरे कि आठ और नौ सत्रह होते हैं जोड़ने पर, उस, उसको, उसको भरने के बाद मैं जनरेट ओ टी पी करता हूँ, और जनरेट ओ टी पी करने के बाद हमारे फ़ोन नंबर पे एक ओ टी पी आती है। ओ टी पी जैसे आपको दिख रही होगी कि नौ सौ पचहत्तर जीरो सत्ताईस एक ओ टी पी आई है। उस ओ टी पी को मैं यहाँ पर फिल करता हूँ कि जैसे नौ सौ पचहत्तर जीरो सत्ताईस ये ओ टी पी आई, ओ टी पी को हमने डाल दिया यहाँ पे। आ, <clears throat> तो ये जैसे ही ओ टी पी हम फिल करेंगे तो ये फॉर्म आगे बढ़ता है। फॉर्म आगे बढ़ता है तो हम देखते हैं कि फॉर्म में क्या होता है। बहुत ही ईजी प्रोसेस है। जो जी जो जो चीज़ मांगी जाती है उस उसको आप डालते जाएंगे और आपका फॉर्म भरता जाएगा। लेकिन जो बच्चे इस कार्य करने में असमर्थ हैं, मैं उनसे निवेदन करना चाहूँगा कि वो आ, साइबर कैफ़े में जाके एमपी ऑनलाइन पर जाके अपना ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। वहाँ से उनको बहुत ईजिली हो जाएगा, कम से कम समय में वो अपना फॉर्म भर पाएंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक लिंक की समस्या हो रही है ओपन होने में। जैसे ही लिंक ओपन होती है मैं आगे की जानकारी आपको देता हूँ। तो जैसे ही आप ओटीपी डालकर अपनी लिंक को ओपन करते हैं आधार कार्ड का ई के वाई सी कंप्लीट करके, उसके बाद यहाँ पर आपका फॉर्म कुछ ऐसे ओपन होता है जहाँ पर आपके पहले में आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपकी माता का नाम पूछा जाएगा कि दसवीं की मार्कशीट के अनुसार अपनी जन्मतिथि दर्ज करें, तो आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। फिर पूछेगा कि आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, अगर हैं तो हैं, नहीं है तो नहीं है। कोई भी जानकारी को आपको गलत देने की आवश्यकता नहीं है, बात में नहीं तो वेरिफिकेशन के समय आपको दिक्कत होगी और आप अपराधी भी बन सकते हैं और जेल भी जा सकते हैं गलत जानकारी देने के लिए। मैं ऐसे बच्चों को जानता हूँ जिन्हें मेरी मतलब मैं ट्रेनिंग कर रहा था जब पुलिस उनको ट्रेनिंग ट्रेनिंग सेंटर से उठा के ले गई थी, क्योंकि उन्होंने कुछ ना कुछ गलत जानकारी दे के फर्जी दस्तावेज प्रस्तुत करके भर्ती में भाग लिया था और सिलेक्शन लिया था। लेकिन बाद में जब स्क्रूटनी हुई, जांच हुई तो वो पकड़े गए, तो फिर उनको ट्रेनिंग सेंटर से पुलिस उठा ले गई थी। मैं नाम और बैच नंबर तक जानता हूँ ऐसे बंदों का जो जेल गए। तो यहाँ पे आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो हाँ पे दबाइए, नहीं है तो नहीं पे दबाइए। पुरुष हैं तो पुरुष, महिला हैं तो महिला। श्रेणी आपकी जौन सी भी हो। अदर स्टेट वालों को बताना चाहूँगा कि अदर स्टेट वाले केवल अनारक्षित पर दबाएं और जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं फिर वो जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी से अपना फॉर्म भरें, जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग, तो ये हो गया। <clears throat> उसके बाद <clears throat> अगर आप ईडब्ल्यूएस श्रेणी के अंतर्गत आते हो और आपका वो सर्टिफिकेट बन चुका है और आप उससे फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको हाँ पे दबाना है। जैसे ही आप हाँ पे दबाएंगे आप ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को भी एप्लीकेबल कर सकते हैं। उसके बाद आपने शिक्षा का स्तर डालना है कि आप स्नातक तक पढ़े हैं कि कहाँ तक पढ़े हैं, कि आपने क्या किया हुआ है, <clears throat> यहाँ पर आप डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके निवास का क्षेत्र है, वो ग्रामीण है कि शहरी, वो डालना है। विकलांगता का विवरण देना है कि अगर आप विकलांग हैं तो हाँ, नहीं है तो नहीं। आ, फिर ठीक है। उसके बाद आपको ये डालना है कि डिसेबल है तो वो जो है तो उसमें नहीं आएगा। आपकी वैवाहिक स्थिति बताना है हाँ या नहीं में, अगर है तो आपको जुड़वा बच्चों की संख्या बतानी है। <clears throat> उसके बाद यहाँ पे आपको <clears throat> संलग्न दस्तावेज जैसे कि मैं अपलोड कर चुका हूँ और पहले भी दिखाया है कि एक फॉर्म डाउनलोड करना होता है जो कि आपको रजिस्ट्रेशन जब आप इनिशियल स्टेज पे करते हो वहाँ पे ये फॉर्म मिलता है। वहाँ पे आपको अपना फ़ोटो, साइन और अपना ये जो है अपने हैंड राइटिंग में लिख के उसमें डालना होता है। उसके बाद आपको अपना ओरिजिनल पता डालना होता है, ज़िला डालना होता है, पिन कोड डालना होता है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और इंजरी का साइन अगर कहीं है तो उसको डालना होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए परीक्षा कक्ष में प्रस्तुत किए जाने वाला फ़ोटो युक्त पहचान पत्र क्या है, तो वो आधार कार्ड है। आधार कार्ड के बाद आपको अपना वो डालना है, आधार कार्ड नंबर डालना है। फिर <clears throat> आपको ये बताना है कि आपके बायोमेट्रिक में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं है तो अच्छी बात है, उसको नहीं लेना है, उसको नहीं पे कर देना है। ठीक है, अगर उंगलियों में कोई प्रॉब्लम है बायोमेट्रिक की वजह से तो बताना है, नहीं तो नहीं कर देना है। बैंक खाते का विवरण देना चाहते हैं या नहीं तो ये यस और नो कर देंगे। अगर नो कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद ये घोषणा करने के बाद आप जैसे ही टिक करेंगे और उसके बाद पंजीकरण संशोधित करें पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो प्रोफाइल है ये आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये अब इसमें देखिए पूरा बन के आ गई है।
ये फॉर्म आपका पूरा रजिस्ट्रेशन हो चुका है। और इसके बाद आपको लिखा हुआ है कि कृपया दिए गए दस्तावेज का प्रिंट लेकर दिए गए बॉक्स में अपनी नवीनतम फ़ोटो चिपकाएं, और ऐसा है तो इसको आपको स्कैन करके यहाँ पे जो अपलोड करना है, जो आप देख रहे थे। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे आपको क्या क्या अपलोड करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको अपलोड करना है सबसे पहले अपनी फ़ोटो, और उसके लिए आपको एक फॉर्म फॉर्म डाउनलोड करना है। इसके लिए view sample image, M sample image में आपको दिखाता हूँ कि कैसे अपलोड करना है। ऐसे आपको एक सैंपल अपलोड करना है। उसके बाद मैं आपको यहाँ बैक साइड लेके जाता हूँ। बैक साइड लेके आया हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे आप देखिए कि आपको एक ये फॉर्म डाउनलोड करना है, यहीं से डाउनलोड हो जाएगा, जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। वो कुछ ऐसा दिखेगा। तो यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो चिपकानी है, यहाँ दस्तखत करने हैं, और यहाँ पे जो ऊपर लिखा हुआ है, मैं घोषणा करती हूँ कि मेरे द्वारा आवेदन में दी गई समस्त जानकारी सही है, ये लिखना है नीचे, और इसको फिर से अपलोड करना है। तो अपलोड कहाँ करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अपलोड करने की जगह मैं दिखा देता हूँ। ये डाउनलोड इमेज हो गया। यहाँ चूज फाइल पे आपको 200 के दो सौ बीस के बी की फ़ाइल को, उसको जो वो मैंने आपको दिखाया है उसमें उसको स्कैन करना है, उसको अपलोड, उसको डाउनलोड करके पहले उसको भरना है, फिर उसको स्कैन करके अपलोड करना है चूज फाइल पे क्लिक करके, और 220 के बी से ज़्यादा की फ़ोटो नहीं होनी चाहिए। फिर ऐसे टिक करना है, जहाँ जहाँ आपका हैंड रिटन टेक्स्ट दिखेगा, यहाँ पे सिग्नेचर दिखना चाहिए, यहाँ पे फ़ोटो दिखना चाहिए। उसके बाद आपको क्या जन्मतिथि प्रमाण हेतु और दसवीं की अंक सूची यहाँ पे अपलोड करना है, और ये भी आपकी 400 पी एक्स, मतलब इसकी जो चौड़ाई है वो 700 पी एक्स से 800 पी एक्स और 400 पी एक्स से 950 पी एक्स होनी चाहिए। उसके बाद अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का फॉर्म करना है अपलोड। उसके बाद आपको करना है दिव्यांगता का प्रमाण पत्र अगर हो तो, और चिकित्सक प्रमाण पत्र, मतलब ये है चुने गए ऑप्शन के अनुसार शासकीय चिकित्सक द्वारा जारी प्रमाण पत्र, तो ये कोई सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, बाकी ये चीज़ें हो गई। उसके बाद आपको सबमिट डिटेल्स पर दबाना है। सबमिट डिटेल्स पर दबाने के बाद आपको ऐसा दिखेगा, यहाँ पे आपका फॉर्म फिलअप हो गया है, यहाँ पे पूरा एड्रेस, मोबाइल नंबर ये हो गया, ये हो गया। आ, अब ये प्रोफाइल रिसिप्ट की आपको प्रिंट पे एक बार क्लिक करना है। आ, जैसे ही आप इसको एक बार प्रिंट पे क्लिक करते हैं और जैसे ही ये प्रिंट होता है उसके बाद इसको आप आगे बढ़ा सकते हैं।
तो जैसे ही हम अपना पूरा रजिस्ट्रेशन करके रसीद को प्रिंट करते हैं, उसके बाद हमारा काम होता है अपने आवेदन पत्र की पेमेंट को करना और बाकी जानकारी फॉर्म की भरना। तो यहाँ पर हम टाइप करके अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको डालते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद हम उसका आगे का फॉर्म को फिलअप करेंगे। तो देखते हैं उसमें क्या हो सकता है आगे। तो यहाँ पे हमने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाला है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद हमें सही तरीके से डेट ऑफ बर्थ को डालना है। इसका यूज़ करते हुए यहाँ से हम ईयर चुन सकते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ का ईयर चुनेंगे तो ये अपने आप व्यवस्थित हो जाता है। उसके बाद हमको यहाँ से महीना चुनना है, महीने के बाद हमको तारीख चुननी है। उसके बाद हमें यहाँ पे कैप्चा में डालना है अंकों का जोड़। तो पाँच और चार होते हैं नौ, पाँच और चार नौ होने के बाद हम इसको बढ़ाएंगे आगे। तो हमारे द्वारा जो पूरा फॉर्म भरा गया है वो यहाँ पे दिखेगा। फॉर्म भरा गया है, जो जानकारी हमारे द्वारा भरी गई है, दसवीं की जो मार्कशीट है उसको अपलोड जो किया गया है वो भी यहाँ पे सब दिखेगा। तो उसकी भी लिंक यहाँ पे दी गई है। उसका जो सर्टिफिकेट है उसको हम यहाँ से देख सकते हैं। तो इसके बाद हम इसको आगे बढ़ाएंगे। आगे बढ़ाने के लिए हमें यहाँ पे नीचे लिखा होगा आगे बढ़ाएं। तो यहाँ पे जैसे हम इसको आगे बढ़ाते हैं तो इसमें ये लिखा हुआ है, देख लेते हैं इसमें आगे क्या लिखा हुआ है, चूँकि फॉर्म मैं अभी पहली बार भर रहा हूँ। इसमें आगे बढ़ाने के बाद आपको और भी जानकारी एडअप करनी होती है। तो यहाँ पे अपना संवर्ग चुनना होता है। अब देखिए यहाँ से जानकारी चौंतीस नंबर पॉइंट आ गया है कि आप अगर भूतपूर्व सैनिक हैं या नगर सैनिक हैं, एच जी जिसे बोलते हैं, या बिना वर्ग, तो अपन को बिना वर्ग पे क्लिक करना है। तो अपन बिना वर्ग से हैं और जैसे आप कोई और हैं तो और उसमें डाल सकते हैं। ठीक है, क्या मध्य प्रदेश के स्थायी निवासियों के लिए लिए छूट संबंधी जान, क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं? जब वहाँ ऊपर भूतपूर्व सैनिक भरेंगे तो ये आपको चुनाया जाएगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है कि आप किस ज़िले के रहने वाले हैं। अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो आपको यहाँ पे अपना गृह ज़िला डालना होगा। गृह ज़िला वो डालिएगा जिसका आपके पास स्थायी निवास प्रमाण पत्र हो। ध्यान रखिएगा इस बात का कि जहाँ का आपका स्थायी निवास प्रमाण पत्र हो उसी को आपको गृह जिला के रूप में यहाँ पे भरना है, नहीं तो ये आपको बाहर कर सकता है। जैसे मेरे पास दमोह का है तो मैं दमोह का डालूंगा। और आपको डालना है कि आप किसी शासकीय निगम, मंडल या स्वशासी संस्था के कर्मचारी अथवा नगर सैनिक हैं। तो आ, आ, जैसे मैं शासकीय कर्मचारी हूँ तो मुझे यहाँ पे हाँ भरना पड़ेगा। आप अपने केस में इसमें ना भरिएगा क्योंकि आप शासकीय कर्मचारी अभी नहीं हैं। क्या आप विक्रम पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी हैं? तो नहीं है तो नहीं, हाँ है तो हाँ। छटनी शुदा कर्मचारी हैं? नहीं हैं। और उसके बाद आप विधवा, परित्यक्ता, तलाकशुदा है, ये महिलाओं के केस में है कि अगर वो विधवा हैं या तलाकशुदा हैं या परित्यक्ता हैं तो उनको भी वो हाँ या नहीं कर सकती हैं। क्या आप आदिम जाति, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व अन्य पिछड़ा वर्ग कल्याण की विवाह की प्रोत्साहन योजना से पुरस्कृत हैं? तो नहीं है तो नहीं करना है इसमें, ठीक है। उसके बाद हम जैसे नहीं इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि आपने ऊपर ही ऑप्शन ये नहीं चुना हुआ है कि आप विवाहित हैं कि आप विवाहित हैं, तो आपने ऊपर आप विवाहित डाला है तो उसके हिसाब से ये आएगा। उसके बाद हम्म यहाँ पे आरक्षक रेडियो पहले स्थान पर दिया गया है, जहाँ पर इतनी सारी योग्यताएं जो आपको सामने दिख रही हैं वो हैं। तो आपको जो आरक्षण आपको देखना है कि इसमें सिलेक्ट क्या करना है। जैसे आप जीडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वीडियो को मिस मत करिएगा। जब आप जीडी के लिए मिस अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ए ए नंबर पर दिया हुआ है आ, वो अपना रेडियो, उस पर टिक नहीं करना है। यहाँ आरक्षक जीडी के लिए टिक करना है, एस ए एफ के लिए क्लिक करना है, ठीक है। बी और सी को चुनने के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस देना है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस इस बार अभी पूछ लिया गया है, तो डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस के लिए यहाँ पर शायद आपको एक लिस्ट ओपन होगी, आ, उसमें आपको सिलेक्ट करना है। तो हम्म यहाँ पे देखिए, नियुक्ति होते नियुक्ति हेतु प्राथमिक नियुक्ति हेतु जिलों की प्राथमिकता का चयन करें। तो जैसे आप अब जैसे यहाँ पे आपने जैसे ही चुना, आपने बी और सी चुन लिया, शैक्षणिक योग्यता चुन ली, उसका रोल नंबर हो गया दसवीं हो गया, यहाँ पे आपने दसवीं डाल दिया। उसके बाद आपने उसका रोल नंबर डालना है, यहाँ पे वो बताया गया है अलग से कि क्या क्या डालना है उसमें जानकारी। तो जैसे उसमें देखिए शैक्षणिक योग्यता में आपने दसवीं डाल दिया, फिर रोल नंबर डालना है दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पे आपको अपना उत्तीर्ण वर्ष डालना है, जिस साल में आपने दसवीं पास करी है वो डालना है। उसके बाद बारहवीं की डिटेल डालनी है। उसके बाद ज़िले चुनने हैं, तो आगर मालवा के लिए एक है, अलीराजपुर के लिए दो है, अनूपपुर के लिए तीन है, बड़वानी के लिए पाँच है। तो ऐसा पूरा लिस्ट दी गई है कि आप कहाँ कौन सा ज़िला पहले नंबर पर चाहते हैं। तो जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ कि मुझे पोस्टिंग के लिए पहले नंबर पर ग्वालियर चाहिए, तो मैंने यहाँ पे ग्वालियर को हाँ कर दिया, पहले नंबर पर मैंने ग्वालियर को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद मैंने उसके बाद मैंने दूसरे नंबर पर गुना कर लिया कर लिया। मैं एक उदाहरण के तौर पर बता रहा हूँ, ठीक है। तीसरे नंबर पर मैंने हरदा सेलेक्ट कर लिया, चौथे नंबर पर होशंगाबाद सेलेक्ट कर लिया, ठीक है।
तो ऐसे सिलेक्ट करते जाएंगे ना। इक्कीस नंबर है अपना होशंगाबाद का, बाईस नंबर है अपना इंदौर का। तो ये आप ऐसे सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है नीचे यहाँ पे दिखा होगा उसको सबमिट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो लिस्ट बन जाएगी पूरी, उसके बाद आपके द्वारा आपके द्वारा चयनित नियुक्ति हेतु जिलों की प्राथमिकताएं आपको इनमें सबको फिलअप करना पड़ेगा। जैसे जैसे आप फिलअप करते जाएंगे आपका उसमें होता जाएगा। ऐसे ही पूरी लिस्ट इसमें तैयार होती जाएगी। तो एक मिनट में पूरी लिस्ट आपको बना के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको ऐसे सेलेक्ट करते जाना है, मतलब इसमें बताया गया है कि किस ज़िले में कौन सी पोस्ट अवेलेबल है और उसमें पहले हाँ करना है उसके कॉलम में, फिर उसके बाद उसको बाहर हाँ करना है। तो मतलब हाँ करने के बाद यहाँ चार नंबर पर क्लिक कर दिया। जैसे बड़वानी में आरक्षक डी ई एफ में उपलब्ध है तो इसमें हाँ कर दिया और पाँच नंबर पर सिलेक्ट कर दिया। उसी प्रकार से बालाघाट छः नंबर और बैतूल में हाँ करके सात नंबर, भिंड में हाँ करके आठ नंबर, ऐसे पूरा सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ नहीं करोगे तो सिलेक्ट नहीं होगा, अगर आप हाँ करोगे तभी सिलेक्ट होगा। हाँ करने के बाद इसमें सिलेक्ट करते जाइए, जिस जिस ज़िले में पोस्टिंग अवेलेबल हैं वहाँ वहाँ पे आपको नियुक्ति मिलेगी। तो आप जो पहले नंबर पर मिलेंगे भरेंगे तो आपको वैसे ही उस हिसाब से आपका होगा, जितने आपके नंबर रहेंगे उस हिसाब से आपको ज़िला मिलेगा जो आप चॉइस फिलिंग करेंगे। तो चॉइस फिलिंग इस बार यही हो रही है जो पिछले बार आपकी बाद में हुई थी। तो इस बार थोड़ा सा फॉर्म में बदलाव है। इस बार टोटल देख लेते हैं कितने ज़िलों में पोस्टिंग आई हुई है। यहाँ पर अभी तक देखने में आया है कि बाईस ज़िले हो गए, तेईसवां ज़िला भी आ गया है। बहुत से ज़िले ऐसे हैं जहाँ पोस्ट अवेलेबल नहीं होगी। खंडवा भी आ गया। ये सब ज़िला बल की पोस्ट हैं। अपन यहाँ सत्ताईस ज़िले अभी तक भर चुके हैं। अट्ठाईसवां ज़िला भी आ चुका है, उनतीसवां ज़िला आया है। और ऐसे करके ये अपना पूरा देख लेते हैं पूरे जो है। इसमें आपको सबको टिक करना पड़ेगा। सबको टिक करने में थोड़ा टाइम लगेगा। वीडियो को हम यहाँ पर रोक देते हैं। तो यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण चीज़ आपको देखनी होगी कि जो बंदे एस एफ में अप्लाई करने वाले हैं या जिनकी हाइट कम है, तो वहाँ पे उन लोगों को जब चॉइस फिलिंग करें तो ये जो आरक्षक एस एफ दिया हुआ है इनको पहले नंबर पर सिलेक्ट करना है। और यहाँ पर आरक्षक एस एफ जो दिया हुआ है, ये देखो छत्तीसवीं वाहिनी और अपना पैंतीसवीं वाहिनी और छत्तीसवीं वाहिनी में वैकेंसी है एस एफ के लिए, केवल दो ही वाहिनी है। तो इनको जो है ये अपना पैंतीसवीं वाहिनी है और छत्तीसवीं वाहिनी है, तो इसमें जो है इनमें आपको अप्लाई करना है। एक ये हो गया और एक ये हो गया। इनको जो है पहले नंबर पर सिलेक्ट करना है। आप लोग ध्यान से देख लीजिए, आपके करियर का सवाल है। तो यहाँ पे करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट करना है।
सबमिट करने का तो ऐसा कोई बटन यहाँ पे दिख नहीं रहा है, तो आपने ऐसा सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ ऊपर नीचे कर सकते हैं पदों को। तो ये आपकी चॉइस फिलिंग हो चुकी है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने पहले पहले नंबर पर पहले नंबर पर आगर, दूसरे नंबर पर अलीराजपुर, तीसरे नंबर पर अनूपपुर, चौथे नंबर पर अशोकनगर, पाँचवें नंबर पर बड़वानी। अभी ये पूरी लिस्ट आई हुई है। तो ठीक है, यहाँ पे अपन को सिलेक्ट करना है। और सिलेक्ट करने के बाद जैसे अब आप ऐसे ऐप में हैं या जो भी हैं, तो आपको सबसे पहले जैसे जो ऐसे ऐप वाले हैं तो उनमें वो पैंतीसवीं वाहिनी और छत्तीस वाहिनी को सुन सकते हैं। बाकी जो हाँ ज़िला वाले हैं, ज़िला बल में जाना चाहते हैं तो वो ऐसे सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे सिलेक्ट करते जाएंगे और आपका सिलेक्ट होता जाएगा चॉइस फिलिंग। आपसे नहीं आता है तो आप साइबर कैफ़े जाके अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं और यहाँ पे आपकी पूरी लिस्ट तैयार हो जाएगी। और ऐसे जो यहाँ पे लोड नहीं हो रहा है, एक्चुअली ये फ़ोन है, तो ऐसे आपकी पूरी लिस्ट तैयार हो जाएगी। और उसके बाद आपको यहाँ पे देखना है कि जो आवेदक मध्य प्रदेश के मूल निवासी नहीं हैं उन्हें केवल अनारक्षित, बिना वर्ग या ओपन श्रेणी पर ही आवेदन करने की पात्रता होगी। और मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार का पंजीयन है या नहीं है तो यहाँ हाँ करना है और पंजीयन करा लेना है। उसके पहले मैं एक वीडियो और बना दूंगा कि रोजगार पंजीयन कैसे कराते हैं। यहाँ पर पंजीयन जो है वहाँ पर डालना है, यहाँ पर उसकी दिनांक डालना है, पंजीयन ज़िले का नाम डालना है कि आपने कहाँ से उसका रज, रजिस्ट्रेशन कराया है रोजगार पंजीयन का। और जो बाहर अदर स्टेट वाले हैं वो भी किसी ज़िले से पंजीयन करा सकते हैं। शारीरिक अर्हता रखते हैं तो इसमें आपको एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, इक्यासी सेंटीमीटर सेना सीना होना चाहिए और छियासी सेंटीमीटर तक फूलना चाहिए। महिला के केस में एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। तो ये पूछता है तो अगर आपका है तो हाँ हाँ करते जाना है। और और आप एस एस टी से कैटेगरी के हो, दसवीं पास है तो हाँ या नहीं करना है। और ये जो हमें एज बताएगा कि जैसे मेरी एज है पच्चीस साल सात महीने छः दिन मेरी एज है। उसके बाद आधार कार्ड नंबर हो गया और आपको यहाँ पे सेंटर भरना है कि आप कहाँ एग्ज़ाम देना चाहते हैं। जैसे मैं दमोह में देना चाहता हूँ तो दमोह में दूंगा। उसके बाद मेरे को इस घोषणा पत्र पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद ये पूरे निर्देश लगे गए हैं और इसके बाद हम इसको आगे बढ़ाते हैं। और यहाँ पे अपन को मैंडेटरी फील्ड में दसवीं का रोल नंबर ज़रूर डालना है। तो मेरे को अपना दसवीं का रोल नंबर अभी तक याद है तो मैं उसको डाल देता हूँ ताकि मैं आपको आगे का फॉर्म दिखा सकूँ कि आगे का फॉर्म भरा कैसे जाता है। तो मेरा दसवीं का नंबर रोल नंबर है दस पच्चीस छब्बीस सात सौ इक्यानवे। ये मेरा दसवीं का रोल नंबर है। ईयर है पासिंग का 2010 में मैंने दसवीं पास की थी। ये मेरी सब प्राइवेट जानकारी है, किसी को इसको मिसयूज़ नहीं करना है, आ, किसी भी प्रकार का कुछ नहीं करना है। और इसमें मैं बोर्ड डाल देता हूँ, एमपी बोर्ड से मैंने पास किया था। तो ये होगी मेरी जानकारी, ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि फॉर्म कैसे भरना है। ठीक है, ये चॉइस फिलिंग भी हो गई। चॉइस फिलिंग थोड़ा आप लोग संभल के करिएगा। रोजगार पंजीयन वाले ज़िले का नाम अशोकनगर कर देना या कुछ भी कर देना जो आप चाहें। अब इसको अपन आगे बढ़ाते हैं। रोज़गार पंजीयन नंबर मैंडेटरी है, तो रोज़गार पंजीयन नंबर अगर आपका नहीं है तो जैसे एक बार नहीं पे करके देखते हैं, तो यहाँ पे आपका रोज़गार पंजीयन क्रमांक मैंडेटरी है, इसको डालना पड़ेगा। उसके बाद आप जब इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको जब आप आगे बढ़ाएंगे तब ये आगे आपकी पे, पेमेंट की विंडो खुलेगी। उसके बाद आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग हो गई, आपका सेंटर का हो गया, सब कुछ हो गया। इसके बाद आपको रोज़गार पंजीयन का और बता देते हैं। तो जैसे कि मैंने दो तीन साल पहले अपना रोज़गार पंजीयन कराया था, तो वो अभी तक डेड हो चुका है। तो आप अपना रोज़गार पंजीयन करा लीजिएगा। अगर वो ना आए आपको तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा कि हमें रोज़गार पंजीयन करना नहीं आया आ रहा है, तो उसका पर एक वीडियो हम बना देंगे। उसकी डेट डाल दीजिएगा पंजीयन की, और प्लस उसका क्रमांक डाल दीजिएगा, और प्लस अपना ज़िला डाल दीजिएगा कि आपने किस ज़िले से अपना रोज़गार पंजीयन कराया। उसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ाने के बाद बस इसकी पेमेंट हो जाएगी। आपका mp police constable का फॉर्म भर गया। वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है, लेकिन जिसको प्रॉब्लम है वो लास्ट तक देखे, और जो भी दिक्कत आ रही है आप हमें कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं। और हमारा व्हाट्सअप ग्रुप भी है जो mp police constable की पूरी हेल्प के लिए हमने बनाया है। आप मेरे WhatsApp number seven triple zero seven two double seven one five पर मैसेज करके हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथ ही ये वीडियो, ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ ले सकें। हम लाइव सेशन भी करते हैं आपके डाउट क्लियर करने के लिए mp police constable से संबंधित, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई लाइव सेशन हो या नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।